हेलो फ्रेंज बेलकम तुमा चैनल साइना टेकनोलोजी किचन तो आज मैं आपके लिए एक न्यू रेसिप लेके आई हूँ आज हम बनाएंगे भोलेनात के लिए परशार तो यह परशार में साबुत दाना है इसका बनाऊंगी तो इसको मैंने भिगोया नहीं था पहले इसक इसका पाउडर डालेंगे बीच में तो से पहले तो हम गैस ओन करेंगे फ्राइविन में औल को डालेंगे यह दिखे मैंने औल डाल दिया है आप इसको दो मिंट के लिए पकाएंगे यह दिखे हमारा ओल जो है वह पक चुका है अब हम यह साबुत दाना जो है इसको फ्रा प्राइब करेंगे त्दाइब करेंगे अश्य तरह से प्राइब करेंग खोसके आप फट्राइब करेंगे यह देखेए आफरे आफ़ा तो हां जो है हम वह पक चुका हैं आप हम इसमे निडालेंगे ये मिटी सॉंप डालेंगे गैस के आपा नारिय डालेंगे और ये दो इलाची पाउडर डालेंगे अब हम इसको मिट्ट करेंगे दो मिल्ट के लिए से पताएंगे अब हम गैस को बन कर देंगे देखे ये हमारा भोले नाथ का पशाद बन के तैयार हो चुका है तो कैसे लगे आपको मेरी वीडियो वीडियो को लाइक करें शेर करें सबस्क्राइब करें अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज आप भी ऐसा पशाद बनाई और भूले नाथ को खिलाई थैंक यू